क्या सेहत के लिए वीगन रोफूर्ड डाइट जानलेवा है यह सवाल इसलिए उठने लगा है क्योंकि एक रूसी वीगन इन्फूरेंसर की इसके चलते मौत भी है रूस के नहने वाली जन्ना सैमसुनोवा जिहां सिर्फ शाकाहारी कच्चे आहर का सेवन करती थी यानि कि वो जो कुछ भी नहीं खाती थी और जो होता था जो भी खाती थी वो सिर्फ कच्चा होता था सैमसुनोवा सिर्फ विदेशी पलव पे ही निर्भर आती थी यानि कि एक्जॉटिक फूर्स का सेवन करती थी सोशल मीडिया पर जन्ना अकसर वीगन रॉफ फूट का बखान करती नज़र आती थी जो रिपोर्ट मिल रही है उसके अनुसर आपको बता दे वीगन रॉफ फूट डाएट पर हैने की वज़ह से जन्ना भुकमरी का शिकार कुई इसकी वज़ह से उसकी मौत हो गई है सैमसुन ओबा टिक टॉक से लेकर फेस्बुक इंस्टोग्रेम तक हर जगह अपनी रॉफ फूट डाएट के बारे में बताती और नज़र आती थी अपने लाखो फैंस के बीच वो जाना जी आर्ट के नाम से मश्हूर भी थी सैमसुन ओबा जब दक्षनी पूर भी एईशा की टूर पर थी तभी उनकी तव्यत अचानक से खराब होई थी डॉक्टर ने उसे बचाने की काफी कोशिश है की लेकिन 21 जुलाई को वो जिन्दगी की जंग हाती इन तमाम चीज़ों के बाद आपको क्या लगता है आप पतला होने चाहते हैं आप स्वस्त होना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है एक बैलन्स डाइट का आप सहारा जरूर ले और किसी चीज़ को जुनूर ना बनाए और जुनूर इस हद तक भी नहीं कि वो आपकी जान ले ज है जयँ कि बात sécur कि उानती कि बातना लेकी जार जानना शार ठार ज्यार जार दाष्मा झार् करता हैं उत्याओतो हैं सहनले Mart愉ता है